मेरे दिमाग में एक ही क्यों आ रहा था, इस कंपनी का नाम जब भी मेरे दिमाग में आता है तो एक ही क्यों आता है, जय महिष्मती। वो बाहुबली का आपको वो याद होगा। राजेश सर, थोड़ा कंपनी ढूँढने में मुश्किल होगा, सिर्फ़ एनएसई पे लिस्टेड है। आप जरा लिटिल नोन कंपनी है, बहुत तगड़ी करेक्शन हुई थी और अब अट्रैक्टिव है क्योंकि अब चलना शुरू हो रहा है ये स्टॉक।
ओके।
कंपनी का नाम है महेश्वरी लॉजिस्टिक्स। लिटिल नोन मैंने स्पेसिफिकली इसलिए कहा था क्योंकि अगर जो मेरे साथ एसएमई कॉर्नर के शो में जुड़ते थे वो तो फिर भी वाकिफ होंगे स्टॉक से। ये एनएसई इमर्ज प्लेटफॉर्म की कंपनी थी जो अब माइग्रेट होके मेन बोर्ड पे आ चुकी है, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज में अब लिस्टेड कंपनी है। तो इसीलिए कई लोगों के रडार पे नहीं थी, अब रडार पे आना शुरू होगी। इस स्टॉक के साल के हाई तीन सौ चालीस रुपए के थे जो जनवरी के एंड में छुए थे। उसके बाद फरवरी से वो पेंडेमिक का असर की खबरें और मार्च से लॉकडाउन, उस बीच में स्टॉक तगड़ा करेक्ट होता हुआ नजर आया था। और आज भी अपने साल के हाई से रीसेंट अपमूव्स के बावजूद साल के हाई से 40 परसेंट आज भी नीचे कामकाज करता हुआ नजर आएगा। अच्छा, ये कंपनी है क्या? एक डाइवर्सिफाइड बिजनेस हाउस है, कोल में है, लॉजिस्टिक्स में है जैसा कि नाम समझाता है, और पेपर का धंधा है। तो इंटरेस्टिंग है, समझिएगा। ये कंपनी का प्राइमरी फोकस है बल्क कार्गो को मैनेज करना। 25 ऑफिसेज हैं देश भर में, 6 राज्यों में, और ये कंपनी साथ में क्राफ्ट पेपर मैन्युफैक्चर करती है। लॉजिस्टिक्स का जो धंधा है, लार्जेस्ट लॉजिस्टिक्स कंपनी है गुजरात और राजस्थान में। इसके अलावा महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश में क्लाइंट्स को सर्व करती है। One of the largest organised players है वेस्टर्न इंडिया में ये महेश्वरी लॉजिस्टिक्स। इस कंपनी की 100 से ज्यादा खुद की फ्लीट है और 10,000 ट्रक ओनर्स के साथ बहुत स्ट्रांग एसोसिएशन है इस कंपनी का। ये कंपनी बल्क कार्गो का काम करती है जो कि वाया रोड मल्टीपल सेक्टर्स को ट्रीट करती है। तो सीमेंट, पेपर, टेक्सटाइल, फर्टिलाइजर, इन सब कंपनीज के लिए खास तौर पे काम है। दूसरा जो वर्टिकल है ट्रेडिंग और इंपोर्ट का है, और ये कंपनी पिछले 4 दशकों से कोल इंडिया को सर्व कर रही है और उसकी तमाम सब्सिडरीज को सर्व करने का काम करती है। इसके अलावा ये कंपनी मैन्युफैक्चरिंग में है और मैन्युफैक्चरिंग में ये कंपनी बहत्तर हजार metric ton per annum kraft paper बनाने का काम करती है जो 100% रिसाइकलेबल आइटम से बनाया जाता है। इनफैक्ट वेस्ट पेपर के कलेक्शन सेंटर्स हैं इसके पास महाराष्ट्र में और गुजरात में, तो कलेक्शन वहाँ से रिसाइकिल करना और क्राफ्ट पेपर की मैन्युफैक्चरिंग। क्लाइंट लिस्ट आपकी स्क्रीन पर आएगी, गजब की क्लाइंट लिस्ट है। वो जरा इमेज होगी डॉक्टर साहब, वो जरा दिखाइएगा क्लाइंट्स की। ACC, UltraTech cement, JK cement, Ambuja cement, Wonder cement, इसके अलावा जीएचसीएल, स्टार पेपर, एसआर और साथ साथ निरमा जैसी कंपनीज हैं। इसको फुल स्क्रीन पे लेकर आई तभी आपको समझ में आएगा। क्लाइंट लिस्ट जो है गजब की क्लाइंट लिस्ट है इस कंपनी की।
फाइनेंशियल्स में Q1 painful था, लॉजिस्टिक कंपनी लॉकडाउन में थे हम, तो रेवेन्यूज फिर भी घटे, लेकिन 100 करोड़ के रेवेन्यूज, 98 करोड़ रुपीस के रेवेन्यूज इस कंपनी ने क्लॉक करे। लॉसेज हुए तीन सवा तीन करोड़ के, पर इसके इंटरनल्स को देखिएगा, कैश बेसिस पे दरअसल इसने इस चैलेंजिंग क्वार्टर में भी ब्रेक इवन करा, तीन सवा तीन करोड़ का घाटा हुआ और इतना ही इक्विवेलेंट डिप्रिसिएशन था। तो अगर मैं कैश बेसिस पे देखूं तो दरअसल इस कंपनी ने ब्रेक इवन करा था इस चैलेंजिंग क्वार्टर में और वन फॉर वन का बोनस इशू की मंजूरी दे दी है। एफ वाई ट्वेंटी क्यू वन क्योंकि पेनफुल था तो मैं एक साल पीछे गया, 760 करोड़ के रेवेन्यूज इस कंपनी के, 760 करोड़ रुपीस के रेवेन्यूज, प्रॉफिट बिफोर टैक्स 20 करोड़ का, नेट मुनाफा 15 करोड़ का इस कंपनी को हुआ था। तो ये एक कंपनी है जो मेन बोर्ड पे माइग्रेट होके आई है एनएसई इमर्ज प्लेटफॉर्म से। ऑब्वियसली सारे मापदंड जो थे फाइनेंशियल्स वगैरह के इसने पूरे करे और अब माइग्रेट हो चुकी है। इंटरेस्टिंग बिजनेस है और इंटरेस्टिंग बिजनेस मिक्स है, बहुत स्ट्रॉन्ग क्लाइंटेल है इस कंपनी का, बहुत हेल्दी फाइनेंशियल्स हैं जो मैं मेंशन कर रहा था, और सबसे इंपॉर्टेंट करेक्ट हुई है इस पैंडेमिक के बीच में, तो वैल्यूएशंस इन लेवल्स के आसपास अट्रैक्टिव हो चले। तो इस कंपनी महेश्वरी लॉजिस्टिक्स को रडार पर रखिएगा।